विश्वास हर किसी पर नहीं किया जाता श्यो महा पुराण की कथा करती है कि संसार के लोगों पर संसार वासियों पर दुनिया के लोगों पर अगर विश्वास करेंगे दुनिया के लोगों पर यदि हम भरोसा करेंगे तो हमारा भरोसा एक दिन एक दिन तूटेगा ज़रू दुनिया पर अगर हमने भरोसा किया दुनिया पर अगर हमने विश्वास किया तो हमारा भरोसा तूटेगा ज़रू पर यदि हमने भगवान देवादिर महादेव पर भरोसा किया भगवानी शंकर पर विश्वास किया तो ये निश्चित है वो भरोसा कभी तूटता नहीं है शंकर हमारा हाथ पकड़ कर आगे बढ़ाता जोड़ी है दुनिया में बहुत सारे दानी होंगे बहुत सारों को दानी कहा जा सकता होगा जो अन का दान करता है उसको भी दानी करते है जो वस्तर का दान करता है उसको भी दानी करते है सण, आबूशन, भूमी, कन्या, गव ऐसे सारे दानों का वर्णन है और हम उनको दानी की गिंती में लेते हैं को दानी को पर भगवान देवजिद्य महादेव को दानी नहीं भगवान संकर को मेरे शिव ओगड़ दानी को महादानी कहा जाता है क्योंकि दानी और महादानी इन दोनों में बहुत अंता है दानी में और महादानी में एक बहुत बड़ा अंता है दानी दान कर दिया दानी ने कुछ दे दिया दानी ने कुछ प्रदान कर दिया दानी ने कुछ दिया दानी ने कुछ प्रदान किया और देकर भूल गया मेरे ओगरदानी भगवानी शंकर को महादानी कहा जाता है महादानी का मतलब यह होता है कि अगर किसी को कुछ दिया है मेरे शंकर भगवान ने तो देने के बाद उसको छोड़ा नहीं है मेरे संकर भगवान ने उसको पकड़ कर अपना बना लिया और जिंदगी में उसका खाजाना कभी खाली नहीं करा दानी और महादानी दोनों में अन्तर अन्न दिया दानी कहला गए वस्तर दिया दानी कहला गए अबुशन दिया दानी कहला गए ये सब दानी के लक्षणें आपने जो दिया वो दानी है पर महादानी उसको करते हैं कि देने के बाद जो छोड़े ना शुमापुराण में शंकर भगवान को दानी महादानी कहा गया है तो साथ में माता पिता को भी महादानी कहा गया आपके घर में जो बुजुर्ग माबाप बेठे हुए हैं आपके और हमारे घर में जो बुजुर्ग माता पिता बेठे हैं उनको भी महादानी कहा गया क्यों? किसलिए? क्या करण हुआ कि संकर बगवान को तो महादानी कहा गया साथ में जितने भी घरों में बुजुर्ग माता-पिता बेठे रहते हैं, जितने भी घर में बुजुर्ग बेठे हैं, इनको भी महादानी काह गया। जिन्दगी भर अपने बच्चों को देते हैं, पर अपने बच्चों को छोड़ना पसंद नहीं करते हैं, वो अपने बच्चों को समाल करते हैं। दया करीन दर्शे अपो। एक माता पिता। गर के बुजुर्ग माता पिता के से होते हैं, जिनको हम महादानी की गिंती में गिनते हैं। गर के बुजुर्ग माता पिता को हम महादानी की गिंती में गिना करते हैं। उसका क्या कारण है। कारण क्या हो सकता है उसका। और महादानी की गिंती में इसलिए गिंते हैं। क्योंकि जैसे शंकर भागवान देने के बाद हाथ छोड़ते नहीं है। उसलिए मेरे भागवान को महादानी कहा गया। उसी तरह माता पिता भी अपने बच्चों को देने के बाद कभी छोड़ते नहीं हैं उसको पकड़ने का प्रयास करते हैं उसके संत्मिभाने का प्रयास फिरोजाबाद के इस पवित्र प्रागर्ण में आस्ता चैनल के माध्यम से फेस्बूक यूटूब के माध्यम से जितने विश्युभक्त कथा श्रबन कर रहे हैं आपने एक कथा विदुर जी महराज की धर्म पत्नी की सुनियोड विदुर जी महराज की धर्म पत्नी का नाम क्या था जिन विदुर जी के दर्वाजे पर विदुरानी के दर्वाजे पर भगवान कृष्ण केले का छिलका खाकर आ गए थे विदुर जी की पत्नी का नाम था सुल्भा क्या नाम था जम के बोलो जरा सुल्भा ये शिव की परम भगत थी विदुर जी की जो धर्म पत्नी थी सुल्भा ये भगवान शंकर की बाल यवस्था से बड़ी भगत थी सुल्भा के माता पिता सुल्भा को पार्थिव लिंका निर्मान करना सिखाते थे और ये अपने घर के बच्चों का संसकार है हम फिर निवेधन करेंगे बच्चों को कार दिलाओगे तो वो बेच कर खाजाएंगे और बच्चों को संसकार दिलाओगे तो वो कारू का लाइन लगा देंगे आप बेटों को बच्चों को गाड़ी दिलाओ ना दिलाओ आप बेटों की जित पूरी करने के लिए उनको बंगला गाड़ी कुछ दो ना दो पर इतना याद रखना कि अपने बच्चों को संसकार जरूँ दे जिस माता पिता के बच्चे संसकारीत होते हैं जिस माता पिता के बच्चों में संसकार होता है वो माता पिता कभी जिन्दगी में रोते नहीं है और ब्रद्धा अश्रम की सीड़ी पर चड़ते नहीं है उनकी जिन्दगी सार्थक हो जाते हैं में हम मुबाइल के चक्कर में उपर रहे हैं कि यह आंदाज़ा हम लगाकर नहीं बैठ है कि हम हमारी जिन्दगी को लात मारते चले जाएं कि बच्चों की जिन्दगी पूरी करने में बच्चों की जित Πूरी करने में हम अपनी जिन्द की पलात मारन हुआ हम अपना जीवन बMusicार कर शंकर भगवान के गडेज जिवसरों माराज को पुर्थम्गिन्ती में शंकर भगवान के अपने पुत्र का सम्मान नहीं करा सकते जे पर भगवाद देवदी महहदेव भगवान शंकर ने अपने बेटे को पर्थमगिंती में नहीं गिना अपने पुत्र कार्तिकों को गणेजी को परथमगिनती में नहीं किना कब गिना कि मैं जब कह दिया गणेजीं और सड़ानन परतितिकiają जाओ पुरी प्रत्वी की परिक्रमा करकर आओगे प्रत्वी की अगर तुम परिक्रमा करकर पहुचोगे तो जो पहले पहुचेगा उसको प्रथम गिंती में किना जाए मतलब भगवान शंकर भी अपने पुत्रों से कह रहे हैं भगवान शंकर भी मार्ग दरिशन कर रहे हैं कि कर्म करोगे तो फल मिले आज का व्यक्ति क्या करता है कि मैं सिंगासन पर बिठाउं तो मेरा बेटा सिंगासन पर बिठे मैं अगर आमदार बनाऊं मैं अगर खासदार बनाऊं मैं अगर विधायक बनाऊं मैं अगर सांसद बनाऊं तो मेरा बच्चा भी विधायक और सांसद बने मैं अगर किसी पाटी का या किसी चीज का अध्यक्ष बनाऊं तो मेरा बच्चा भी अध्यक्ष बने मैं अगर ऐसा हूं मैं राजनेता हूं मैं मंत्री हूं संत्री हूं कलंत्री हूं मैं कोई पददिकारी हूं तो मेरा बेटा भी इसी स्थान पर बेट है पर शुमाह पुराण की कथा कहती है अमिताप का बेटा अमिताप जैसा नहीं बन सकता धर्मेंदर का बेटा धर्मेंदर जैसा नहीं बन सकता सचीन का बेटा सचीन जैसा नहीं बन सकता सब की अपनी अपनी क्वालेटी है सबका अपना अपना कर्म है अपने भीतर की जो एक जोती है अपने भीतर की जो एक उर्जा है उसको स्वयम को जगाना साथ क्या सोस्ती है मेरी बहों मेरे जसे बने मैं अगर शुवरे 4 वजजे जाग रही हूँ फो मेरी बहों छे जाग गए मैं अगर चे वज़े जाग रही हूँ नियुकर्ण चेलों हमारा निवेदन है सचिन तेंदुकर का बेटा सचिन तेंदुकर नहीं बन सकता, दुनिया में किसी का बेटा उसके जैसा नहीं बन सकता, तो तुम किस से आस लगा कर बेठी हो कि बहु तुमारी जैसी बन जाए, निवेदन है जो बहु आज के समय में आ रही है जितना कर रही है भगवान को धन्य बाद देना की बहुत अच्छी भेजी है जो अच्छा कर रही है बहुत अच्छी बहुए है जो इतना कर रही है आने वाले समय की जो तुमारे छोटे छोटे पोता पोती है ना इनकी जो जगजन्नी आएगी ना जगदंबा तम मालूम पड़ेगा एक मिनिक तुम उसके साथ बेठ लो ये बहुत बड़ी बात है इसलिए आज के समय की जितनी बहुएं है मेरा सासुआ से निवेधन है जैसी बहु है भगवान भोले नात को धन्यवाद देते रहना कि तुने बहुत अच्छी दी है कम से कम हमारे घर में हमारे साथ रहत हो रही है कोई किसी के जैसा नहीं होता सास सोचे मेरे जैसी फूरती मेरी बहु में होना चाहिए मैं फूरती फूरती काम कर लेती हूं मेरी बहु फूरती पूरती काम करना चाहिए मैं इतने लोगों का बहुजन पचास लोगों का बहुजन च सुबरे 5 बजे तो मेरी बहु में मुझे चाय पिलाए सुबरे 5 बजे अगर बहु उठकर आपने बच्चों को सुबरे से समाल रही है समझ लेना कि भगवान की बड़ी करपा है ठापुर जी की बड़ी करपा है हमारे जैसा कोई नहीं बन सकता और मेरी जीजियों मेरी सास ज तो सिल्वर कैसे गोल्ड हो सकता है मेरा भुजुर्ग माता हो सनी वेदाने सास ये ना सोचे कि मेरी बहु मेरे जैसा काम करें मेरी बहु मेरे जैसा काम करें मेरी बहु मेरे जैसा ना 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 कोई किसी के जैसा नहीं हो सकता समय की अवस्था में जो परमात्मा ने जनम दिय एक कलेक्टर अपने बेटे को भी कलेक्टर बनाना चाता है पर जैसा पिता कलेक्टर है बेटा कलेक्टर बन तो जाएगा पर बाप की घोड नहीं कर पाएगा ये नीती है एक बाप सिये है अपने बेटे को सिये बनाना चाता है एक पिता इंजिनियर है अपने बेटे को इतनी जिंदगी में परमात्मा से जो प्राप्त करकर लाया था वो केवल उस अकेले को मिला था कि तुमारे जैसा गुण किसी दूसरे को नहीं मिला तुम्हां अकेले को मिला तुम दूसरे से क्या होड़ करना अपने बच्चों को सत्मार्ग दिखाना अपने बच्चों को सत्संग में ले जाना अपने बच्चों को भगवति स्मर्ण में ले जाना यह हमारे आने वाले समय को हम अच्छा बनाने का प्रयास कर कि सवरे श्रिष्ठ बनाने का प्रियास कर भगवान संकर चाहते तो गनेजी महराज को प्रथम बना दहेते। पर भगवान संकर ने गनेजी को प्रथम नई बनाया। कब बनाया। गणे जी जाओ, पूरी प्रत्वी की परिकर्मा करतर आओ, शड़ानन कार्ती के जाओ, पूरी प्रत्वी की परिकर्मा करतर आओ, अपना कर्म पूरा करोगे, तो अपने आप प्रथम गिंती में गिने जाओगे, कर्म पूरा नहीं करोगे, और तुम सोचो कि मेरे पिता जी क पास तो बहुत सारा धन है, मेरे मम्मी के पास तो बहुत सारा गोल्ड है, मेरे परिवार में तो बहुत दोलत है, मेरे परिवार में तो बहुत धन है, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम ये वो मंत्र है जो ये बता देता है कि तुमारे परिवारे में कितना भी धन हो पर तुम भगवान का जो नाम जाब करते हो तुम भगवान का जो भजन करते हो उसके बल से तुमारी किस्मत का भी धन तुमारे को प्राप्त होगा तुम दूसरे पर आश्रित होकर नहीं स्वयम पर प्रबल होकर बढ़ने का प्रयास करें स्वयम एक होती है लिफ्ट खड़े हुए उपर चले गया खड़े हुए नीचे आ गया एक होती है लिफ्ट दूसरी होती है सीडी तीसरे नंबर पर है पाउं अपने चरण किस पर विश्वास करोगे बोलो जम के बोलो जरा लिफ्ट पर सीडी पर कि अपने पाउं पर अगर हमारे चरण भगवान ने अच्छे दिया है और हमें अगर बल दिया है तो कितनी भी सीडी उपर चड़ सकते हैं किसी की लिफ्ट की जरुवत नहीं है किसी की लिफ्ट की अपने अपने चरण पर बल रखे हैं मैं चड़ सकता हूं मैं जा सकता हूं लाखों में आप लोग आयो लाखों की संख्या में पूरे ग्राउंड में कहीं जगा नहीं है और लोग रोडों पर हैं चलते जा रहे हैं आते जा रहे हैं लाखों की संख्या में आप लोग किसके भरो से आयो कोई हम उत्रेंगे और कोई हमको लिफ्ट दे देगा और यहां कथा इस्तल तक छोड़ देगा किसी के भरो से आयो जम के बोलो जरा क्या सोचकर आये थे कथा सुनने जा रही हूँ शिव महा पुरान की कथा है और यह सबको मालो में कि कम से कम आदा किलो मीटर एक किलो मीटर दूर गाड़ी रुख जाए बोलो सही है की गलत है सब तैयारी में रहते सबको मालो मैं कि मुझे इतनी दूर रोग दिया जाएगा लिफ्ट भी नहीं मिलेगे को है आप है को समीति पर आश्री थोकर नहीं है कि आप शीर वाले महाराज पर आश्री को कर नहीं आए आप किसी अडोसी पडोसी पर आश्रीथ हो कर नहीं आयोा है कि आप इस पर आश्रित होकर आए हो आप अपने स्वयम पर हम दुनिया से क्या आस लगा आप सबसे निवेदाने जितने बेठे हो अपनी सास तुमको क्या देगी उससे आसमत लगाना तुमारा ससुर तुमको क्या देगा तुम उससे आसमत लगाना तुमारा देवर क्या देगा उससे आसमत लगाना तुमारा जेट क्या देगा उससे एक पत्नी का पती कोरोना में चले गया एक पत्नी का पती कोरोना में चले गया पत्नी रो रही थी धाड़ धाड़ कर खुब आंसुब आ रही थी रिश्टेदार बोले अरी बेटा बेटो बच्चों की ओर देख बच्चों से आस लगा, बच्चों से आस लगा, जो हो ना था हो गया, बच्चों से आस लगा, तेरा बच्चा है उससे आस लगा, अब कोरोना में पती चले गया, दो चार साल बाद, दो तीन साल निकले, और बेटे का एक्सिदेंट हो गया, बेटा भी चले, अब परिवार अरे बेटा परमात्मा से आस लगा अरे बेटा परमात्मा से आस लगा अरे बेटा कोई अपने शरीर को समाप्त कर देता है क्या परमात्मा से आस लगा इतने में बहु ने आँख में जल भर कर अपने रिष्टेदारों से कहा जो तुम आज बोल रहे हो पहले बोले कि पती से आस लगा फिर बोला कि बच्चों से आस लगा आखरी में कहते हो परमात्मा से आस लगा जो तुम अब बोले हो अगर यह पहले बोल देते है तो मैं सब से आस छोड़कर उस भगवान शंकर से आस लगा कर देजाते हैं अंतिम आसे शिव अंतिम बच्चों से निवेदने यहां जितनी मेरी बेटियां बेठी हैं और जितनी मेरे बच्चे बेठे हैं बच्चे जितने बेठे हैं आस मत लगाना कि तुमारे पापा क्या देंगे तुमारी मम्मी क्या देगी तुमारे काका क्या देगा आस मत लगाई ए आप अपने अंदर ऐसा वल उत्पन करिए कि मैं मेहनद करूंगा और मेहनद करूंगा और आगे बढ़ूंगा और आगे बढ़ूंगा तो यह निश्चित है कि मैं भगवान भोले नाच से कहता हूं कि बाबा मुझे किसी के भाग्य कम मत देना देना तो मेर किसमत का देना और इतना देना कि मैं दुन्या को लुटाता रहू हूँ एक पत्र है मेरा नाम अमोट चोहान पत्नी श्री प्रदीप कुमार चोहान निवासी शारूत्री शारूत्री पुर्ण सिकंदरा आगरा की रहने वाली है कई बेठी हो तो हाथ इला सकती है और एक बेल पत्र लेने के लिए आ सकती है मेरा नाम अमोट चोहान पत्नी प्रदीप कुमार चोहान निवासी शास्त्री पुर्ण सिकंदरा आगरा की रहने वाली हूँ पत्र आप लोग एलेडी पर पढ़ रहे होंगे, एलेडी पर दिख रहा है पत्र, एलेडी वालो बोलो तो, दिख रहा है, पस्तुरी पुरम सिकंद्रा आगरा की देने वाली हूं, मेरा मोबाइल नमबर यह है, मैं बाबा भोलेनात का क्या भर्णन करूं गुरुदेओ, मेर दोहजार सोला में, बीटेक मेकनिकल ब्रांच से किया था, पर दोहजार तेविस तक भी, गुरुदेओ, दोहजार बाविस तक भी, उसकी कोई नोकरी नहीं लगी थी, सरकारी नोकरी के लिए वो एपलाई करता रहा, आकरी में हार गया, और उसने विचार कर लिया कि अब म भावाला मारच कहता है कि अपनी महनत को चारगुना कर लो, पढ़ाई को और बढ़ाओ, महनत चारगुनी करो, पढ़ाई बढ़ाओ, और दीरे-दीरे ऐसी महनत करो, कि बाबा तुमारा हाथ पकड़ेगा, संकर जी के मंदिर जाना चलू करा, एक लोटा जल चड़ाना प् मेरा बेटा रेलवे के थ्री पोस्ट एकाउंटेग शेक्षन आफिसर और ट्रेन मेनेजर के पत पर न्यूक्त हो गया मैं शिवजी को यहां प्रेणाम करने के लिए यह बिश्वास हमें दूसरे का धन नहीं, हमें दूसरे की संपधा नहीं, हमें दूसरे का वेवाव नहीं, हमारी किस्मत काम को चाहिए, हमारी मेहनत काम को चाहिए कि अपनी मेहनत का कि एक गीत बहुत पहले लोग गुन गुनाते थे कि दुनिया में हम आए हैं तो जम के बुलो जड़ा दुनिया में हम आए हैं तो जीना ही पड़ेगा संसार में आने के बाद में ये विचार छोड़ दीजिए कि आपको कोई कुछ देगा संसार में मृत्यू लोक में आने के बाद ये विचार कर लीजिए कि दुनिया आपसे लेगी और भगवान से भी यह प्राथना करना मेरे ओगरदानी भगवान संकर से यह प्राथना करना कि मुझे ऐसा बना कर रखना कि मैं दुनिया को देता रहूं दुनिया को देता रहूं मेरे हातों में वो बल देना मेरे हातों में वो धन देना अभी भारत के रत्न ताटा बेड़ला जी अभी भारत के रत्न शान्त हुए और भूलीन हुए इतने सेट हैं दुनिया में ना जाने कितने करोड़ पती आये होंगे कितने करोड़ पती चले गए होंगे और आज भी रतन टाटा जी को लोग क्यों याद कर रहे हैं क्यों इतनी शद्धान जली पुष्पान जली क्यों उनको इस्मर्ण किया जा रहा है क्योंकि उन्होंने अपनी कमाई का अपने हातों से खुब दान करा पुन्न करा, सतकर्म करा, तो भगवान ने विदेने में उनको कमी नहीं रखी और बढ़ा कर देते हैं, पुन्नेता, ये फिरोजाबाद वालों को मुका मिला था ये पांच दिन की कथा को करवाना, पांच दिन की कथा श्रवन करना, पांच दिन की कथा में अपने तिजोरी क ख़जाना खोल कर आकर इन श्यू भक्तों को अभी तक तुम्हारे फिरोजाबाद में देवी भक्त आये होंगे अभी तक तुम्हारे फिरोजाबाद में अन्य भक्त आये होंगे पर फिरोजाबाद की पवित्र भूमी पर इतियासर चाहे इस कथाने कि लाखो की संख्या में इश्यू भक्त यहां पहुचे हैं, हमने उनको पानी पिलाया, हमने उनको बिस्कुट खिलाया, हमने उनको टॉफी खिलाई, हमने उनको क्या खिलाया, यह जितने टॉफी बाटने वाले हैं, पानी पिलाने वाले हैं, बिस्कुट खिलाने वाले हैं, इनसे आप पूछना जर होती है वहाँ शंकर पांच दिन के लिए साथ दिन के लिए आकर विराजमान होता है वहाँ जितने शुभक्त होते हैं उनका मुक जूटा कराने से कभी घर में संपदा की कमी नहीं आती यह उनकी चित्वरती में भड़ा हुआ मुका मिला था हातों से खिलाने का पिलाने का आओ पानी पिला हम देख रहे थे कलियां से जा रहे थे जब हम देख रहे थे लोग पानी के बड़े बड़े टंके नीले कलर की टंकियां लोडिंग गाडियों में रखकर जक से लोगों को प्लास्टिक के डब़ों से पानी पिल या ये जिन्दगी प्रसार्टता है तुम्हारी कि यह क्या दे रहे हो किसको दे रहे और भगवान भोलेना से कहना कि मुझे किसी दूसरे के भागय का मत देना मेरे शंकर मेरे ओगरदानी मेरे शिव मुझे दूसरे के भागय का मत देना मेरे बाबा अगर देना मेरे शंकर अगर देना तो तुम मेरे भागय का देना शंकर भगवान महादानी कहलाते हैं शंकर भ अपनी लगनता और अपनी मेहनस से आगे बढ़ता है उसका पाउं खीच कर कोई गिराने वाला पेदा नहीं हो पाता है वो आगे ही बढ़ता चला जाता है किसकी सामर्थ था आप अपनी लगन से आगे बढ़ो आप अपनी मेहनस से आगे बढ़ो आप अपनी कर्म से आगे बढ़ो और जितना कर्म करकर आगे बढ़ सकते हो तो जिन्दगी का सुख पाऊगा अब बढ़ी आगे विदुर जी महराज की धरम पत्नी सुलभा जिनके माता पिता ने उनको पार्थिव लिंग का पूजन करना बता है पार्थिव लिंग का पूजन विधान नियम कई लोग कतें सीवर वाले महराज के पास कोई काम नहीं है बस वो एक ही काम बताता है बेल पत्री को ऐसे चड़ाना भस्म को ऐसे लगाना जल को इधर खड़े होके चड़ाना कहीं कमल गटा चड़ा देना कहीं काली मिर्च चड़ा देना कहीं सरसो का फूल चड़ा देना कही कहीं शमी पत्र चड़ा देना, कहीं बेल पत्र चड़ा देना, कहीं आसोक सुंदरी पे चड़ा देना, कहीं इस पे चड़ा देना, सीवर वाले माराज के पास कोई काम नहीं है, बस कुछ ना कुछ उपाई बताते रहते हैं, उनकी कथा में तो केवल लोग के देते हैं, बोल केवल सी और वाला महराज नहीं बता रहा है कि क्या कैसे करना है हमारे यह डाक्टर के पास जाईए डाक्टर से कहे ना डाक्टर साम मेरे शरीर में कष्ट है डाक्टर साम मुझे यह बिमारी हो गई मेरे शरीर में कष्ट हो गया बोलो आप यहां इतने बेठे हो डाक्टर के जाओगे तो डाक्टर क्या कहेगा मैं ये चार गोली लिख रहा हूं ये वाली गोली सुभा खाना ये गोली शाम को खाना ये दिन में खाना इस गोली को गरम पानी से लेना इस गोली को दूस से लेना इस गोली को खाली पेट लेना इस गोली को खाली पेट लेना इस गोली को बता रहा है केवल गोली खाने का तरीका बता रहा है उसी तरह श्यू महापुराण में वेद व्याजी ने 18 पुराण में कहीं पर भी मेरे वेद व्याजी ने कोई उपाई नहीं बताया पर श्यू महापुराण में वेद व्याजी ने एक एक चीज लिग दी क्यों क्यों क्यो इस तरीके से रिजहाओगे तो शंकर सुनेगा पत्रे देखिए अब तरीके से अगर संकर को रिजहाए आजाए तो मैं आयुष शर्मा सुदामा नगर जलेसर रोड फिरोजाबाद का निवासी हूँ मैं कच्छा इलेवन्त का छात्र हूँ मेरा मोबाइल नमबर ये कई बेठे हो तो हाथ हिला सकते हैं आयुष शर्मा सुदामा नगर जलेसर रोड फिरोजाबाद मेरा मोबाइल नमबर ये गुर्देव एक लोटे जलका में क्या वर्णन करूं गुरुजी मेरे पिताजी को दस साल से चर्म रोग उनके हाथ पेर में आ गया गुर्देव हाथ पेर में जो चर्म रोग था वो स साधरन रोग नहीं था उनके हाथ की उंगलियों से पाउं में से गंदा पानी निकलता रहता था पडोस के लोग उनके पास बेटना पसंद नहीं करते थे हम तीन भाई बेहन माता पिता जेसे तेसे पढ़ाई करा और अपना जिंदगी जिया गुर्देव पिता जी का इला इलाज करवाया डाक्टर ने बोल दिया यह रोग आजीवन रहेगा इस रोग को समापत नहीं किया जा सकता हाथ में से पाउं में से गंदा पानी निकलता था और धीरे-धीरे हाथ पेर विकार होते चले गारे डाक्टर ने बोल दिया बच्चों से दूरी बना कर रखना इ इनका पानी मत पीना इस तरह से डाक्टर ने बोल दिया हमारे सारे रिष्टेदार पडोसी सब ने संबन तोड़ दिया गुरुजी एक दिन हम आधार काट के लिए निकल आधार काट निकलवाने के लिए C.S.C. सेंटर जन सेवा के इंदर पहुच गये वहाँ पर पहुच जी को देखा, उनके हातों से गंदा पानी निकल रहा था, पाउं से गंदा पानी निकल रहा था, तो वो देखकर समझ गई कि इनको कोई बड़ा रोग हो गया, गुरुजी उन भाहिया ने हमसे कहा, जो कि आधार काट बना रहे थे, उन्होंने कहा, तुम सीओर वाले महरा पानी राज की कथा सुनना प्रारम करो, गुरुजी हम आपको नहीं जानते थे, हमने आपकी पहली कथा उन अधार काड बनाने वाले CSE सेंटर जन सेवा केंदर के भाईया के कहने पर सुनी, पहली बार कथा सुनकर आपने शंकर के मंदिर में जाने का बोला, हम शंकर के मंदिर में जाना चालू करें, पर हम से लोग दूरी बनाते थे, मेरे पिता से दूरी बनाते थे, परंतु मेरे पिता नहीं जा पाए, हम जाकर शिव को जल चणाते, वो जल लाकर हमारे पिता जी को देते, दस साल से बिमारी थी गुर्देयो, हम जल लाकर पिता जी को देत उनके पूरे शरीर पर लगवा देते, जल उनको पिला देते, बेलपत्री का महत्व क्या है गुरुजी, दुनिया के लोग तो पहले बेलपत्री को मंदिर से उठा कर फेक देते थे, आज के जमाने में बेलपत्री मंदिर में मिलती नहीं है, हम एक बेलपत्र उठा कर लाते, अपने पिता जी को दे देते जो बिमारी दस साल से थी मेरे गुर्देव वो बिमारी तीन महीने के अंदर मेरे बाबा ने समाप्त कर दी मेरे पिता ठीक हो गए मेरे पिता ठीक हो गए और बाबा ने ऐसी करपा करी गुर्देव कि हमारा जो अखो रुपिया लग रहा था सारा रुपिया बाबा ने बचा दिया और दस साल से जो बिमारी थी वो तीन महिने के अंदर ठीक हो गई अब उनके हाथ पेड़ से पानी नहीं निकलता और उनका शरीर पूरा की पूरा ठीक हो गया शरी शिवाए शरी शक्याफ्य श्राइब ने वो पूरा धर पूरा ने बचार रुपिया श्राम्भु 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 उर लुटा दिया करदियां माला माल कशिवाए वो जी जी कह रही है एक तरफ पती के शरीन में रोग दूसरी तरफ बच्चों को खाने के लिए विलाले पड़ गए तो कह रही है घर का पूरा समान हमने बेज दिया था बीमारी बीमारी गोजन के भी लाले पड़ गए पर वो अधार काड़ बनाने वाले को धन्यवाद देती हूँ वो बोल रही है कि उसने हमको बताया कि एक लोटा जल का महत्व क्या है आज बाबा ने हमको बापी सब कुछ दे दिया और सब ठीक भी कर दिया ये शिवह है शंकर इसमें सीवर वाला महाराज कुछ नहीं करेगा आपकी महनात आपका कर्म आपकी लगन सब कुछ करेगा आप जाओ ना संकर की सरण में आप क्यों दुनिया के चकर में पड़े हो आप शिवह के पास जाते क्यों नहीं हो संकर के पास जाओ उस ओगड़ी के पास जाओ बहुत अलग है शुमहापुरान की कता दुनिया के महराज कता करते हैं तो सब को अपने से जोड़ना चाहते हैं और शुमहापुरान की कता ये कैसी होती है ये व्यासपीट आपको शंकर से जोड़ना चाहती है अपने से नहीं शिव से जुड़ो जब कोई नहीं आता भोले बाबा जब कोई नहीं आता भोले बाबा मेरे दुख के दिनों में वो बढ़ आती हमारा संबन हम शिव से जोड़ने हमारा नाता रिष्टा हम शंकर से जोड़ने और जुड़ेगा कब जब हमारा विश्वास प्रबलोगा जब हमारा भरोसा प्रबलोगा जब हमारी दड़ता प्रबलोगा होता है कल एक बहन मेंसेज करा है कुरुछेत्र से सीहोर कि गुरुजी को कहना हमने अपने दर्वाजे पर श्रीशिवाय नमस्तुभ्यम जब गुरुजी गुड़गाओं में कथा करने के लिए आए गुरुग्राम में हम लेकर गए हमने श्रीशिवाय नमस्तुभ्यम अपन तो हम आपका इस्मर्ण कर रहे हैं एक फाइल कोट में चल रही थी श्रीशिवायन नमस्तु उभ्यम लिखा हमने अपने दरवाजे पर लगाया और श्रीशिवायन नमस्तु उभ्यम दरवाजे पर चिपकाने का वो फल मिला कि हमारी फाइल 15 दिन के अंदर निपड़ गई औ कश्रीशिवायन नमस्तु उभ्यम है एक मन्त्र का उचारन मंत्र का स्मर्ण भी हमें सुख दे जाता और दीपावली पर सब समान खरिदने जाना डीवाली पर परदे खरिदने जाओ दिवाली पर सोफ़ सेट के कबर खरिदने जाओ दिवाली पर तुम दुनिया का बरत तुम्हारे दर्वाजे पर श्री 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 नमस्त उभ्यम है तुम हमारी दुकान में श्री श्री नमस्त उभ्यम हो तो देओ एक मैं अपनी दुकान पर लगाऊ एक मेरे अपने घर पर लगा उस मंत्र का इसमन हम करें भटकना नहीं है, आमको किसी के दर्वाजे नहीं जाना, हमें किसी की चोखट पर नहीं जाना, हमें शुपराश्रित होना, शंकर, शुमाहा पुराण के कथा करें, सुल्भाब, विदुर जी की पत्नी, और वह विदुर जी की धर्म पत्नी, जिसको आता नहीं कुछ भी, पर माता पिता उसको पार्थिव श्विलिंका निर्मान करना सिखा रहा है, आजए अज़िए, कम विदुर जें . मत मततोत्तो . अच्छे खूश हो , फिर दह बर माम भी , तह फूश भूश हो ख्रदः , दाबा को छप्रात हो जई . हुआ हुआ है . अब तो जॉब लग गया है ना बहुरा कि पूपाई रिष्टा तेरा मेरा सब से है क्यारा रिष्टा तेरा मेरा सब से है क्यारा तु मेरा बाबा में हूँ तेरा लाला में हूँ तेरा लाला तु मेरा बाबा में हूँ तेरा लाला में हूँ तेरा लाला एक संबन्ध शिव से जोड़ा है अपना संबन्ध विश्वास के सांट जिस दिन शंकर से जुड़ के शिव से पीली भीद किस-किस को आना है बोलो तो जरा हाथ उठाओ जरा आना है तो यहां से जब कल जाओ न तो कहकर जाना तेरी भूमी को प्रणाम कर जा रही है एक महीना भी पूरा नहीं है मैंने सुना है तो छप पर फाड़ कर देता देवता पल्ला जाड़ के देते हैं और भोले ना चप पर खाड़ कर देते हैं के कर जाना वो नवंबर की कथा में पीली भीद से पहले मेरे बावा मेरी जोली ऐसी भर देना कि पीली भीद में मेरा भी पत्र पहुच और पंडाल में बेटकर कथा सुना aria एसी कृपप्द तेरी चाहिए दुनिया में कोई नहीं कर सकता जो तू कर सकता है अकाल मरत्य वोँ आरे जो काम करे चंडाल करकाल उसका क्या बिगाड़े जो बहत तो हो महा जो शिव की अराधना में लगाई, शंकर की अराधना से दूर नहीं है, शिव से दूर नहीं है, बरोसा रखिए बाबा पर विश्वास, आप किसी संत से कम नहीं है, करकराती हुई धूप में सुवेरे आट नू वजे से खड़े हो बेटे हो इंतजार करें, आपकी तपसाधना किसी से कम नहीं है, जो माता है पंडाल के अंदर जाकर बेड़ गई, जरा विचार करिएगा, एक संत जैसे अपनी इंद्रियों को सयम करते हैं, सुवेरे से जगा समाल कर बेटते हैं, बाश्रूम के लिए भी बाहर नहीं जाते हैं, कहीं चले गर कोई ने आने नहीं दिया तो, हमारी जगा चली गई तो, कितनी इंद्रियों पर सयम होगा जरा विचार के अपनी इंद्रियों पर कितना सयम हैं, लोग काते हैं कोई क다 ''संत करना का है कोई कथा हम kate है इन याक बीक पर कते के इन 애के की इंद्रियों का किटना कar या जलए है भोजन थोड़ाता करें कहीं जाना ना पड़े पॉझन उतने पीते हैं जदिय Mail बीट है वहीं पर टणद वह अवाए जो जाते हैं बाबा का नाम लेते हैं पाँच दिन बोलबम का नारा बाबा एक सहारा उसके आश्रित होकर जीते हैं पाँच दिन तका खंड बरत तप करकर पाँच दिन कोई लुड़कता आ रहा है कोई दंडवत करता रहा है ये नजारा कभी देखा जिंदगी में किसी कथा के पंडाल में, किसी कथा इस्थल पर लोग दंडवत करते जाते हैं, मंदिर लोग दंडवत करते जा सकते हैं, लुड़कते लुड़कते लोग मंदिर जा सकते हैं, पर कथा में कोई दंडवत करता हो नहीं आता, पर शिव महापुरान की कथा ये किसी कथा है, जिस सबस्क्राइब पहुषते हैं कि मेरा बाबा मेरी धोली भरेगा और बाबा भड़ता जरूर है खाली छोड़ता है कि उनके अंदर वो भरोसा वो विश्वास वह घड़ता उनके भीतर है कि शिब मेरे साथ है आ रहे हैं छोटे छोटे बच्चे दंडवत करते आ रहा है छोटे-छोटे कई माहिला कई पुरुष दंडवत करते आ रहा है उनका विश्वास प्रवल है उनका भरोसा प्रवल है उनका विश्वास के अनकूल वा आनंद के साथ में उनका भरोसक कहा जाएगा वो विश्वास परमात्मत तोड़ेगा रामचेत मान्यस में तो इसी बाबा लिखते हैं शंकर विश्वास रूपिनो शिव को विश्वास कहा गया है जब शंकर विश्वास है तो वो तूटे ना शिव रूपी विश्वास जब तूटता नहीं है शंकर पर किया गया भरोसा जब छूटता नहीं है तो शंकर भगव यह पत्र है जिनको आम बहुत सारा पड़वी नहीं पाते हैं इतना समय नहीं देता कथा के अंदर की हम इतने पत्रों को पड़ें पत्र यह यह प्रमान देते हैं कि शिव क्या देता है हम फिर निवेदन करेंगे किसी को अपना हाथ दिखाने से अच्छा है कि अपना हाथ एक लोटा जल भरो और महादेव को समर्पित करो हाथ दिखाने वाला हाथ कोई देख भी लेगा तो वो तुमारा भविष्य बता दे कि भूतकाल की वर्तमान जो बताना हो वो बताएगा और होगा कि नहीं होगा कुछ नहीं माने पर एक लोटा जल जब महादेव को हाथ में रख कर शीव को समर्पित करेंगे तो यह निश्चित है कि शंकर हमारे दुख को समाप्त जरूर करें शीव हमारे दुख को समाप्त करें देखा विदुर्जी की पत्नी सुलभा विदुर्जी और विदुर्जी की पत्नी सुलभा बाल्यवस्ता में छोटी माता-पिता ने उसको पार्थिव श्विलिंग का पूजन करना सिखाए पार्थिव श्विलिंग का पूजन करना सिखाए पार्थिव श्विलिंग का प बच्चों को पढ़ने का बोलते हो, बच्चों को याद करने का बोलते हो, बच्चों को विद्याध्यन का बोलते हो, बच्चों को काम करने का बोलते हो, तो महीने में एक बार बच्चों को पार्थी शिविलिंग बनाने का भी बोलो कि जा गंबले में से मिट्टी ले करा ठाली ले और समें बेट के पार्थी शिविलिंग बना भले बच्चा पूजन करे ना करे बच्चा उस पर जल चड़ाए ना चड़ाए बच्चा अराधना करे ना करे पर बच्चों से कहो कि जा धालिला और बाहर से मिट्टी लेकर पार्थी शिविलिंग का निर्मान कर भगवान संकर का शिविलिंग बना बच्चे से कहो बना निर्मान कर मारकंडे बाबा की कथा करती है कि मारकंडे बाबा ने क्या राधना करी संकर की। वो पता नहीं। पर मारकंडे बाबा ने अपने बाल यवस्था में केवल पार्थिव श्विलिंग का पूजन करा, पूजन से मतलब है कि भले वो जल चड़ाए, ना चड़ाए, चंदन लगाए, नाच लगाए, हल्दी लगाए, ना लगाए, चावल लगाए, ना लगाए, पर उसने इसकी बापिस उसको विसर्जन कर दिया, कुछ पूजन नहीं करी, तो भी विसर्जन कर दिया, वो भी प्रमान देता है, वो भी फल देता है, उसका भी प्रमान अमरे सास्त्र देते है, अपने बच्चों को नियम बनाओ, रोज कोचिंग जाए, टूशन जाए, पढ़े, आगे बढ़े, खोब प्रबल बने, खोब एजुकेशन करे, खोब नाम कमाए, पर अपने बच्चों से कहो, महीने में एक बार, जा बिटा गमले में से मिट्टीन काल केला, जा जरा बगीचे में से मिट्टी ले करा, जा नीचे ग्राउंड में से मिट्टी ले करा, ठाली म मैं बेठ और शिवलिंग बना बच्चा शिवलिंग मारकंडे रिषी की उमर बढ़ने का सबसे बढ़ा कारण यही है और फिर निवेदन है मैं हिसे जितने स्कूल जितने कॉलेज जितने कोचिंग, जितने ट्यूशन, जितने मिलेंगे, तुमको वो सब आए बढ़ाने का तुमको आइडिया देंगे क्या बढ़ाने का देंगे? जम के बोलो जर्म के, आए बढ़ाने का आइडिया देंगे जितनी कोचिंग किलासे वो सवाईडिया देगी एसा करोगे तो इतना कमाओगे एसा करोगे फिर तुमारा बंगला बन जाएगा गाड़ी बन जाएगी ये पढ़ाई करो एसा हो जाएगा ये सब्जेक्ट चुनलो एसा हो जाएगा हर व्यक्ति तुमारी आय बढ़ाने का का पुरान करती है कि तुम्हारी आयू बढ़ेगी तो जो आय आय है उसका तो भोगों गया मालूम पड़ा जोड़ो और जोड़ते जोड़ते पचास की उम्र में आय सब जोड़ लिया आय तो बढ़ गई और मालूम पड़े पचपन में बिमार पड़े और निपटके चले इसलिए आय के साथ आयू बढ़ना चाहिए आय के साथ आयू बढ़े भगवान से प्राथना करो बाबा बोले ना संकर के शिविलिंग का निर्मान करो भले पूजन करो ना करो भले जल चड़ाओ ना चड़ाओ ये तुमारे पर तुम्हान संकर का शिविलिंग का निर्मान कर तो निर्मान करने से तुमरी आयू भी प्रभल होगी आय तो होगी पर आयू भी प्रभल होगी शिवतत्व की प्रापती और मैंने तेरे ही भरोसे बाबा तेरे ही भरोसे हवाँ विज्य पुडती जावांगी बाबा डोर हत्तो छड़ी ना मैं कटी जावांगी बोले मैं तेरी पतं शंभो मैं तेरी पतं हावाँ भिज्य पुडती जावांगी बाबा डोर हत्तो छड़ी ना मैं कटी जावाँ भोले मैं तेरी पत शम्भो मेरे, एक शिब को अपना बनाने का प्रेस, सुल्भा, सुल्भा के माता पिता ने सुल्भा को पार्थी बनाने का निर्णाई दिया, बनाओ पार्थी, सुल्भा ने पार्थी बनाना प्रार्ण किया, कभी मोका लगे अपने घर में जो गमला, तुमारे घर के अंदर बगीचा नहीं होना तो चलेगा, गमला है छोटा सा, अरे बोलो तो जमके, काय का भी गमला हो, मिट्टी भरी हुई गमला है, अगर छोटा सा भी गमला हो ना, तो उस गमले में महीने में एक बार उसी मिट्टी को उठा कर, ऐसा शिवलिंग जैसी आकरती बना लो, वहीं पर जलाधारी बना लो, और उसी पर थोड़ा सा जल तीन बार, आचमन जैसा छोटा छोटा सा चुल्लू में लेकर, जल भी अग आपने दे दिया और बापिस उसी शिवलिंग को उसी गमले में विसरजन कर दिया, उसी गमले में पानी डाल कर ठंडा कर दिया, विसरजन कर दिया, तो भी वह शिवलिंग आपकी आय और आयू दोनों को बढ़ाने का कारे करता है, शिवलिंग का ने लो, आप शंकर के हो य आप सोयम शंकर के हो जाईए और शिव आपका हो जाए एक्दम शान्त पर्शूराम भगवान संकर भगवान के शिष्ष है पर्शूराम भगवान संकर भगवान के शिष्ष है शिवजी के शिष्ष अपने चेले से अपने शिष्य से भगवान संकर ने परशुराम जी से मांगा क्या था गुरू का फर्जे अपने शिष्य से कुछ मांगना ये तो गुरू अपने चेले से मांग सकते है भगवान संकर ने परशुराम जी से क्या मांगा था भगवान शंकर ने परशुराम जी से मांगा था कि परशुराम अगर तुम मुझे से विद्ध्या सीखे हो सस्त्र सीखे हो तो मुझे गुरु दक्षिना में कुछ चाहिए परशुराम जी ने कहा मेरे बहुले बाबा आप मुझसे गुरु दक्षिना मांगना चाहते हैं हाँ मांगिये क्या चाहिए शंकर भगवान ने परशुराम जी से कहा अपना क्रोध मुझे को दे आप अपना क्रोध मुझे को दे क्योंकि एक क्रोध ऐसा है पर नब बरबाद होता है अपनी यiąगा पर परिवार कटुम कवीला नाते रिष्ठे बेटे बहू नाते सब बरबाद हो जाते परोध मैं गुस से कितनी देर का गुस्सा आया जम के बोलो जरा दस मिनिट का पांच मिनिट का पंदरा मिनिट का गुस्सा आया आप अपने घर में गए तलवार लाए और मालूम पड़ा किसी के पेट में मार दिया छुरा लाए पेट में मार दिया कितनी देर लगी चुरा मारने में कितनी देर लगी जम के बोलो जरा पाँच मिनीत दस मिनीत अंदर गए गुसे में लालो करतल मार लाए चुरा मार दिया अब दस मिनिट छुरा मारने में लगा पर अब ठाने में जेल में दस मिनिट में छूट जाएगा क्या जम के बोलो जड़ा छूटेगा दस घंटे में छूटेगा दस महीने में छूटेगा नहीं पुरान कहती है छुरा मारने में गुस्से में दस मिनिट लगा दस मिनिट का वो क्रोध तेरे घर के लोगों को भी दस साल तड़पाएगा और तुझे भी दस साल तड़पाएगा दस मिनिट का क्रोध, दस मिनिट का गुस्सा, दस मिनिट का तुमारा तलवार, दस मिनिट का तुमारा चाकू, तुमने तो मार दिया, गुस्से में आकर, क्रोध आया, बरवाद हो गए, संकर भगवान ने अपने शिष्च परशुडाम भगवान से कहा, अपना क्रोध मुझ जितनी मेरे जीजा बेठे हैं, जितनी मेरी बेटियां, बेटा, जितनी मेरी माताई बहाई बंदु जितने बेठे हैं, उनसे निवेदान करूंगा, जिंदगी में क्रोध आए, थोड़ा मोन हो जाईए, क्रोध आए, संकर जी के मंदिर चले जाईए, क्रोध आए, अपने घ भर से थोड़ा सा शिवाले तक पहुच जाएए शंकर के मंदिर में बेल पत्र के नीचे बेटकर शंकर का नाम का उच्चारण करिए श्री शिवाए नमस्तुर्ण कि पालभर का प्रोध तुम्हें जिंदगी भरूला सब्सक्राइए परशुराम जी से मांगा तो क्या मांगा कुरोध गुस्सा देता है सुलभा पति का अपमान हो गया बिदुर जी को हस्तिनापुर के सिंगहसन के सामने अपमानीत किया गया धत्राश्ट कुछ नहीं बोले क्योंकि दुरियोधन का महों इतना ज्यादा थी कुछ बोले ही नहीं और यसे कई धत्राश्ट पड़े हैं जो अपने पुत्र और पुत्री के महों में अपने बच्चों के महों में अपनी जिंदगी में नास कर रहे हैं और बच्चों की जिंदगी में नास कर रहे हैं अपने पुत्र महों से दूर होकर परमात्मा से महों करना प्रारम करिए जिस दिन परमात्मा से महों करना प्रारम करोगे तुम्हें आपने पुत्र को पुत्री को समहलना नहीं पड़ेगा परमात्मा उस पुत्र और पुत्री को समहल लेगा एक पत्रे देखिए मेरा नाम प्रतीभा है उत्तर प्रदेश के जिला मेनपुरी हर कल की निवासी हूँ एक लोटे जलका में क्या वर्णन करूं गुर्देव मेरा नाम प्रतीभा है उत्तर प्रदे जिला मेनपुरी की करल की निवासी हूँ एक लोटे जलका क्या वर्णन करूं गुर्देव 23 नो दो हजार अठारा को मेरी पुत्री अराध्या का जन्म हुआ उसके शरीद का विकास नहीं हो रहा था परामार्ष डाक्टरों से लिया गया तो डाक्टरों ने कह दिया कि ये बच्ची जिंदगी भर विकलांग रहेगी पाउं से चल नहीं पाएगी बोल नहीं पाएगी बेठ नहीं पाएगी सुन नहीं पाएगी, ना बोलेगी, ना चलेगी, ना सुनेगी, पलंग पर पड़ी रहेगी, और डप्तरों ने जैसा कहा, मेरी बेटी वैसी की वैसी रही, हास्पिटिल से हम लेकर आए, उसके बास से बेटी पलंग पर ही पड़ी रहती, पलंग पर ही गंदी कर दे, पलंग मर गया मेरी जिंदगी अंधेरे में गिर गई गुर्देयो ना बेटी चल पाती ना बोल पाती ना सुन पाती पलंग पर पड़ी देती सरस्राल बालों ने देखा कि बेटी भी विकलांग पेदा हुई और बेटा अलग मर गया पहू के करम बुरे बहू के उपर लांचन लग ही होती कि मेरा पती चले गए बेटी भी भिकलांग थी मेरे पिता ने दुबारा से कोशिश करी और फ़रुका बात कन्नोज और ग्वाल्यर के सारे डाक्तरों को दिखाया पर डाक्तरों ने एक ही बात कहा कि तुमारी बेटी पलंग पर ही रहेगी ना सुन पाएगी ना बोल ना चल पाई, पलंग पर ही बेटी पड़ी रहती, अब सब दूर से आज छोड़ दी, मेरे पिता जी ने भी कह दिया, बेटा, तेरी बेटी की किस्मत ही ऐसी है, अपने इसको फरुका बात दिखाया, कन्योज दिखाया, ग्वालेर दिखाया, पर तुमारी बेटी की किस्मत ह ही ऐसी है मेरी बेटी पलंग पर ही पड़ी रहती हमने आज छोड़ दी तब समय निकलते निकलते कि 2021 आ गया मेरी माने पहली बार आपकी कथा मेरे पास वाली काकी के कहने पर सुनना चालू करी जब मेरी माने कथा सुनी तो मुझसे कहा बेटा स्रावन का महिना है सिवर वाला महराज टीवी के सामने बेट कर ओनलाइन शिव जी के अभिशेक कराएगा आपन भी अभिशेक करेंगे अभिशेक करेंगे मिट्टी का शिवलिंग बनाएंगे उस पे एक बेलपत्र चढ़ा कर अपन अपनी बेटी को पीस कर खिला देंगे वो सिवर वाला महराज कहता है कि श्रामन महिने की शिवरात्री पर पार्थियों कूजन किया गया तो फल मिलता है शिव महापुरान की कथा पन बेटी के कानों में हेट फोन लगा कर सुनाईंगे बेटी को संकर का चड़ा हुआ जल पिलाएंगे परशुपतिनात का ब्रत करेंगे मेरा विश्वास केता है कि वो सिवर वाला महराज बोलता है तो लोगों के भी पत्र आते हैं हमने सुना है वो पत्र में काम होते हैं मैं भी करकर देखती हूं और अपन मोका मिला अपने पास में कहीं कथा हुई तो अपन कथा भी सुनाएंगे, हम 2021 से कथा सुनना चालू करें, बेटी के लिए प्रयोग करना चालू करा, डाक्टर तो आज छोड़ दिये थे, 22 जुलाई 2023 को मेनपुरी की कथा हुई, हम हमारी बेटी को हाथ में उठा कर मेनपुरी की कथा में पंडाल में ले जाकर बिठा अपनी बेटी को पंडाल में बिठा कर उसको कथा सुनवाई, कथा सुनाने के बाद जब धाई महिना पूर्ण हुआ, गुर्देव, बाबा की ऐसी करपा हुई, कि मेरी बेटी पहली बार अपने हाथ के बल उठकर खड़ी हुई, और खड़ी होकर आड़ी तेड़ी चलती हुई मेरे पास में आई, गुर्देव, मेरी बेटी ने सुनना प्रारम करा, हम बेटी को आवाज देकर बुलाते, बेटी हमारे करीब में आती, हम बेटी से बेलपत्र उठ़बाते, वो बेलपत्र उठा कर देती, अब मेरी बेटी ने बोलना चालू करा, उसकी 80 प्रतिश हुई उसका, दोनों फोटो लगा रहे हूं, जो बेटी मेरी चलना ही पाती थी, पढ़ी रहती थी, बोलना ही पाती थी, सुनना ही पाती थी, और दूसरा मेरी बेटी खड़ी हुई, उसका भी फोटो है, और असी परतिशत वो बोलना प्रारम करूंग, एक लाइन अच्छी लिखी है आप रमगुन बुनाती है भोले नाथ दया करना में तेरे भरोशी एक हमारा विश्वास एक पत्रोर आया है पकड़िए इसको एक पत्र ये भी है ग्राम जिलरा आगरा उत्तर प्रदेश से हैं मेरा नाम रिशब शर्मा मोबाइल नंबर मेरा ये है भगवान गोले नाथ की भक्ति का महिमा का क्या बढ़नन करूं गुर्देयो मेरे बड़े भाई उमेश शर्मा बलड कैंसर से पीडित हो गए एक नवंबर दो हजार तेविस को महात्मा गांधी हास्पिटिल जैपूर में एडमिट कर दिया गया था दो दिन बाद हमें रिपोर्ट आने पर बाद में बिमारी का पता चला रिपोर्ट में बिमारी में बलड कैंसर जैसी भायानक असाध्य रोक कपा देने वाला बिमार पती चली उसी समय कोसी मध्युरा में कथा चल रही थी कथा में मेरी छोटी बहन भोले नात काशी विश्वनास से प्राथना करने को महाँ पहुच गई गुर्यव कोशी करना के पंडाल में बेट कर कथा सुनी चार दिन कथा सुनी चार नवंबर 2003 को डाक्टर ने बोला था कि मरीज की हालत खराब है मरीज को हास्पिटेल में लगबग 50 दिन भरती करना रहेगा 50 दिन तक भरती करना रहेगा मरीज को वेल्टी लेटर पर डाल दिया गया ऐसी स्थिती में वेल्टी लेटर पर डाला गया हम कुबरिश्वर कुबिर भंडारी का कंकर की महिमा का क्या वर्णन करे गुर्देव कोसी मत्वरा की कथा में छोटी बहन ने भोले बाबा से प्रात्ना किया हास्पिटिल में कुबिर भंडारी का कंकर संकर लेकर पहुच गई और रुद्राक्ष लेकर पहुच गई बेल पत्री चड़ा कर भा मेरा भाई की हास्पिटिल में छुट्टी हुई, 11 नवंबर 2023 को घर आ गए, आसाद्य रोग के चलते हुए, पांच पत्ते शमी के बेल पत्र शंकर को चड़ाना प्रारम करा, पीपल के पत्ते का घर पर मरीजों को गंगा जल से सब पीस कर प्रजान करना प्रारम करा, दूसर प्र नहीं है, यह विश्वास है, कई बेठे हों रिशव शर्मा जी, तो बेल पत्त लेने के लिए आ सकते हैं, और यह परती बहा, उत्तर प्रदेश जिला मेनपुर की करहल की निवासी हूं, अगर वो भी कई बेठी हों, तो बेल पत्त लेने आ सकते हैं, एक शिब के परत हम तो बाबाके बदरों से, चल्ते हैं, हम तो बाबाके बदरों से, चल्ते हैं, यह दुनियावाले, चलते हैं ये दुनिया वाले जलते हैं हम तो बाबा के बरुसी चलते हैं हम तो बाबा के बरुसी चलते हैं ये दुनिया वाले जलते हैं ये बेटी है जो रगड कर चलती थी पलंग पर पड़ी रहती थी ना सुन पाती थी ना भोल पाती थी और आज फुद चलकर कथा के पंडाल में पहुती हैं चलते हैं हम तो बाबा के बरुसी चलते हैं दुनिया वाले जलते हैं हम तो बाबा के बरुसी चलते हैं हम तो बाबा के बरुसी चलते हैं बोले बाबा के बरुसी चलते हैं हम थो बाबा के बरुसी चलते हैं और फिर वोई लाइन आ गई मैं सब का होकर देख लिया एक तेरा दोना वाकी है आप लोग भी बोलो मैं सब का होकर देख लिया मैं सब दर जुक कर देख लिया एक तेरे दर जुकना वाकी है मस उसकी चोखट पर उस शिव को भजना संकर की अविरल भक्ति को धारण करना एक बेटी लिख रही है पत्र में मेरे पिता मिलेटरी में सर्विस करते थे और आर्मी में सर्विस करते हुए किसी कारणों से उनको आर्मी की सर्विस छोड़ना पड़े उम्र हो गई चुमाली साल पिता घर पर आकर रो रहा है नेत्रों में जल भरा पत्णी ने पूछा बच्चों ने पूछा क्यों रोना क्या हो गया पापा हुआ क्या नोकरी छोड़ना पढ़िए मेरी नोकरी नहीं लगए चुमाली साल की उम्र मेरी हो गई अब क्या नोकरी लगे गए जो माली स्वर्श चुकिए मेरा नाम श्रेया शर्मा है करावल नगर दिल्ली की निवासी हो कहीं बेठी हो श्रेया जी तो आप ही आए आजाओ एक बेल पत ले जाना मेरा नाम श्रेया शर्मा है करावल नगर दिल्ली की हूँ गुर्देव मेरे पिता आर्मी में नोकरी करते थे किसी कारण बस भोज की नोकरी को छोड़ना पड़ा उसके बाद सेंटरल फोर्स के कॉंपटिशन की तैयारी करने लगे पर उनका नोकरी नहीं लगा चुमालिस वर्च की उनकी आयू हो गई अब करे तो करे क्या पिता जी मन से हार गए तब हमने हमारे पापा से कहा पापा वो सियोर वाला महराज कहता है कि मेहनत चार गुनी कर दो और लगां से काम करो तो नोकरी मिलेगी जरूर मेरे पिता जी बोले ऐसे तो कथा बाचब बहुत हैं कथा करते हैं बोलते हैं वो अपनी जगा पर है पर मेहनत तो मुझे करना है मैं कैसे करूँ मैंने अपने पापा से का पापा फिर बापिस पढ़ाई करो वो सियोर पिता जी नहीं हारना नहीं किये फिर पढ़ो मेरे प पिता जी ने फिर पढ़ाई करना प्रारम करी, कॉंपेटिशन एक्जाम देना प्रारम करा, और बाबा आपका भरोसा संकर पर चड़ाये गया, एक लोटा जल और जल पर भरोसा, और संकर पुबरिश्वर महादेव पर भरोसा ऐसा हुआ, कि आज मेरे पिता चुमालिस साल की आयू में बापिस BSF SI के पत पर नियूक तो हो गए, मैं बाबा को धन्यवाद देशिक ली आयूँ, ये शिवतत्व है, शंकर ओघड़ी है, उसकी भक्ती कभी खाली नहीं जा सकते, बस विश्वास करने वाला चाहिए, बरोसा, आजा, रोते नहीं, रोते नहीं, रोना नहीं, रोनानीं, रोनानीं, बुश रो, अब तो लग गया न, रो गया न, गट अपाट जानाव है हम वे मुष्टंग रोते नहीं है सब अच्छे कुश्व कर जाओ हरा नहीं है तुश्व के जाओ है हाँ सोगे जाओ ही जाओ मावार्टत शहार सब लोग हां सब से प्यारा, रिष्टा तेरा मेरा, सब से प्यारा, तु मेरा बाला, मैं हूँ तेरा बाला, मैं हूँ तेरा बाला, ये पाँच दिन की शूप पुराण में सेवा, समर्पन, तुमारा जितना तुमने भक्ती से सुनी है, सेवा करी है, समर्पन करा है, जो बाबा पर विश्वास करा है, ये हमारा विश्वास करता है, कि मेरा कुविर भंडारी हाथ पकड़ कर आगे जरूर पढ़ाएगा निश श्वास छूटे ना, बरोसा तूटे ना, सुलभा अपने पती से कर रही है, क्यों चिंता करते हो, क्या हो गया, विदुर जी ने कहा, अज मुझे भरी सभा में दुरियो धन्य लटकात, अब सब्द कहे, ताने दिये, गाली दी, आड़त रड़ा कहे, बहुत अप्शब्द कहेगा, बहुत अप्शब्द कहेगा, अरे तो कहने दो, शंकर का जो भक्त होता है, वो अपने मुख से एक ही बात कहता है, आग लगे बस्ती में और अपन रहो, क्या किसको रोईए, चादर तान के सोईए, कब तक किसको रोएंगे, देवरानी ने ये कह दिया, जेठानी ने ये कह दिया, बहु ने ये कह दिया, उसने ये कह दिया, उसने वो कह दिया, उसने गाली रे दिया उसने आप सब दख़े दिया मन कब तक छोटा करेंगे मन समुदर जैसा गहरा और समुदर जैसी लेहरो जैसा बनाओ आपने मन को समुदर की सबसे वड़ी खुबी है कि समुदर में कचरा डालो समुदर कचरे को किनारे लगा देता है समूत्र में हीरा डालो हीरे को अंदर उतार लेता है तो समूत्र जैसा मन बनालो कोई गाली दे किनारे लगा दो और कोई भगवान का भजन दे उसको अंदर उतार लो गहराई तक लिए कर चले जाओ समूत्र जैसे समूत्र जैसे सूपड़ा देखा है भटकते हैं क्या बोलते हैं आपर सूप अच्छा ठीक है सूप सूप देखा है आज़ा क्या है क्या खुँ खुँ B'T主 प्सूप प्स्थ क्या हू learned f कि शिव से करीब रातन एक होता है सूप सूपडा सूप का काम क्या है यह सूप है इसका काम क्या है कच्रा साथ करना सूप और चलनी में क्या अंतर है चलनी अच्छा अच्छा नीचे गिरा देती है और कच्रा कच्रा अपने पास रख लेती है सूप कच्रा कच्रा नीचे गिरा देता है अच्छा अच्छा अपने पास रख लेता है हमें चलनी जैसे नहीं बनना सूप जैसे बनना है अच्छा मिल जाए अपने पास में रख लो बुरा मिल जाए उसको धकेल कर बाहर कर दो धकेल तरवार और ये गुण तो तुम लोगों को बहुत अच्छे से आता है ऐसा नहीं कि ये गुण नहीं आता कि अच्छा अपने पास रखना है बुरा देना है हमने देखा है भागबत में लोग साड़ी ज़्यादा चड़ाते हैं पर कौन सी साड़ी चड़ाते हैं ये तुम भी जानती हो ये तुम भी जानती हो हमारे कहने से नहीं जो साड़ी बहुत अच्छी है वो तो तुम अपने पास रख लेते हो थोड़ी भी और अच्छी है बहु को दे देते हो और अच्छी है बेटी को दे देते हो साड़ी थोड़ी सी भी गरवड है शीरी भागवत भगमान की हारती पापियों पाप से करती बस जैसे ही साड़ी गरवड है उसको अची पन्नी में फेक में करक उड़ा के और उसमें पन्नी में बरक मरक लगा के और जो चली और चल के और इतनी प्रेम से भागवत को और पन्नी में पेक करी हुई साड़ी और बढ़िया चड़ा दे पन्डी जी को लगा कि बहुत साड़ी है जब घर जाके पंडितायन को दी पंडितायन कालरात्रिचा मुडापन गई कि पंडितायन ने कर दिया कि कहां से लेकर आए ऐसी साड़ी कोई पेंता है कि अब कि अब कि शिम महापुरान की कथा कर रही बस यही चतुर्ता चाहिए जेसी चतुर्ता तुम भागबत में दिखाते हैं तुम हाली जिंदगी में रखओ को कुई ने गाली दे किनारे लगा दो आप सब्द का किनार लगा दो बेकार बोला छोड़ दो अच्छा था सुईकार कर दो अच्छा है अपने पास रखो भगवान का नाम है अपने पास रखो भज़ाने अपने पास रखो कीरताने अपने पास कुछ अच्छाई मिल रही है अपने पास बेकार है कि नारे लगाते हैं विदुर जी की पत्नी सुलभा बोली क्यों चिंता करते हो बोल दिया ना उन्होंने अब सब कोई बात ना चलो अब हस्तिनापुर में नहीं रहेंगे हस्तिनापुर छोड़ कर रहेंगे विदुर जी ने अपनी पत्नी सुलभा को देखा और सुलभा को देखकर कहा कि तू कहती है कि हस्तिनापुर में नहीं रहेंगे हां इस राज्य महल में अब हमको नहीं रहना अब राज्य महल छोड़ कर दूसरी जगा जाकर रहें चलो एक छोटी सी जोपड़ी बनाकर हस्तिनापुर के बाहर हस्तिनापुर के बाहर एक छोटी सी जोपड़ी बनाकर अपने महल से बाहर बिदुर जी महाराज अपनी जोपड़ी बनाकर अपनी पत्नी सुलभा के साथ रहने लगे सुलभा संकर की भक्त थी इसलिए वो कोई अप्षब्द भी कह देता था तो उसको स्विकार था वो कभी अप्षब्द बोलती नहीं कभी अप्षब्द नहीं सुलभा का नियम था आडा तेडा कोई बोले बोलने दो अप्षब्द कह रहा कहने दो ताना दे रहा देने दो, कुछ बोले बोल ले, सुलभा का निया, और सुलभा, रोज भगवान की अराधना कर दी, बिदुर जी मौन होकर बेठे रहते तो सुलभा ने कहा, किसी के बोलने से अपने सरीर पर क्यों अंतरा, क्यों, एक काम करो, अगर कोई अपशब्द कहवी रहा है न, उसके विचारों को छोड़ते चलिए, उसके विचारों को छोड़ते चलिए, हम क्यों किसी बातों पर विमर्ज करें, क्यों हम रोएं, क्यों हम विचार करें, किसले, सुल्भा ने अपने पती को समझाया शिव महापुरान की कथाकती है माता पार्वती जी ने शंकर को समझाया था भगवान शंकर की कथाकती है रिद्धी सिद्धी ने भगवान श्री गणेश जी को समझाया था शिव महापुरान की कथा करती है आद्य शक्ति मा भवानी मा दुरगा शंकर भगवान को कभी कभी ज्यान उपदेश दे देती है इसलिए उनको विद्ध्या भी कहा जाता है शिव महापुरान की कथा करती है कभी कभी धर्म पत्नी भी अपने पती को सत्मार्ग बता सकती है पर पती समझे तब नहीं तो पती कर देते हैं तु क्या जानती है तिरे में तो अकल नहीं है तु तो पुद्धियरी है हट चुपे तुझे मैं क्या कले तो क्या समझेगी अरे भाई जितना ग्यान तुम में है उतना ग्यान उसमें ऐसा नहीं है कभी कभी ही वो अगर अच्छी बात कहे जन मानस के कल्यान की बात कहे स्रेश्ट बात कहे तो उसको स्विकार भी करना चाहिए और नहीं करते है तुम क्या जानते हो, तुम क्या समझते हो, कभी-कभी चित्यवर्ति में आज़ा। और शम्भू शर्ने, मागो गईने, दुख काड़ो, दयाकरीन यद शर्ने काड़ो। अब कभी-कभी चित्यवर्ति में ऐसा भाव उत्पन हो जाता है, कभी-कभी अपनी चित्यवर्ति में ऐसा विचार उत्पन हो जाता है। जो विचार सरिष्ट तम नहीं है। शिम महापुरान की कथा करते हैं, भगवान संकर का पावन चरित्र करता है। और देवादी देव महादेव का युपावन चरित्र करा है भगवान संकर की कथा कर रही है वो कथा का एक भाव प्रजट करता है सुलभा ने अपने पती विदूर जी से बहुत सारी बाते करें सुलभा ने कहा विदूर जी से स्वामी तुम इतनी सी बात का क्या विचार करत स्वामी इतनी सी आपको सोचना चाहिए सुलभा ने जैसे कहा विदुर्जी की चित्वरती में बात बेटी और विदुर्जी की चित्वरती में जैसे बात बेटी विदुर्जी महराज ने उसी समय उसी पल उसी घड़ विचार कर लिया सुल्भा तू सत्य कर रही है क्या करना चाहिए तू बता क्या करा जा करके नात बहगवान क्रिष्ण की भक्ति मेंने जिंदगी भर कर दी भगवान कृष्ण के अनाधना मैंने जीवन बर करा है भगवान कृष्ण की अवीरल बक्ती मैंने जिन्दगी बर धारन करी है मैंने भगवान कृष्ण की अवीरल बक्ती को अपने जीवन में उतारा है सुलभा मैं चाहता हूं कि द्वार का नाथ जब हस्तिनापुर में आये तो मैं चाहता हूं कि मेरे द्वार का नाथ मेरे दर्वाजे पर भी पौगती। मेरे दरवाजे पर गया और आप समने एक पवित्र चरीत्र श्रमन करा होगा पवित्र चरीत्र चरीत्र दुरियो धन के मेवात्यागे सबी लोग आईएगा साथ में दुरियो धन के मेवात्यागे साग भी दुर घर खाईएगा सबसे मूची प्रेम सराएगा सबसे मूची प्रेम सराएगा दुरियो धन के मेवात्यागे सबसे मूची प्रेम सराएगा सबसे मूची प्रेम सराएगा एक विश्वास अपने भीतर प्रगट करकर सुल्भा अपने पती से करती है मेरा शिव की अराधना करी है मैंने और मेरा विश्वास करता है भगवान द्वारकानात शंकर के भक्त है देखो दो दिन की कथा है आज की कथा थोड़े समय के बाद में विराम हो जाएगी विश्वाम हो जाएगी एकल की कथा सुभा आड वजे से ग्यारा वजे तक हो जाएगी टीवी पर एक वजे से चार वजे तक हो बीच-बीच में कारे करता लोग खड़े भी हो जाएंगे उनको देखकर तुम भी खड़ी हो जाओगी तुमको देखकर तीसरी खड़ी हो जाएगी तीसरे को देखकर छोथा खड़ा हो जाएगा तुम कोई नहीं मालूम पड़ेगा खड़े क्यों हुए खड़े वो नहीं हुएं खड़े इसलिए हुएं क्योंकि संकर भगवान भी चाहते हैं कि तेरी पांच दिन की भक्ती में थोड़ी तुटी हो जाए तुटी हो जाए अगर पूरी कथा सही से सुन लेगी तो मुझे जोली भरना पड़ेगा और अगर कथा में कसर रह गया तो अगर अगली कथा सुनने के लिए तब जोली भरना पड़ेगा इसलिये सावद्हान कर ऑज कर तूम लोग तो उसमें क्यों जैसे एक मंधिर में एक पंडी ची आती करते थे और मंदिर में पंडी जी आरती करते और उनको आरती के समय पर रोज संक की ध्वनी आती उनको लगता कोई संक बजा रहा आरती करते वो संक बजा रहा छे महीने निकल गए पंडी जी के आरती करते संक की ध्वनी सुनाई दे छे महिने बाद वो संक बजाने की आवाज पंडी जी को नहीं पंडी जी पूस्ते-पूस्ते पास वाले गाउं में गए कि भईया मैं आर्ती करता हूं जब यहां कोई संक बजाता है वहीं पे कुमार था घोट मोट कराया हुआ था गंजी खुब चिल्ला चिल्ला के रोया हाईरे मेरा संकेश्वर मर गया हाईरे मेरा संकेश्वर मर गया हाईरे मेरा संकेश्वर मर गया पंडी जी ने पूछा कौन मर गया कि हमेरा संकेश्वर मर गया पंडी जी को लगा कोई स बांडी जितने लोग आये उन्होंने पूछ लिया, तुमने गंजी क्यों कर आई, पंडी जी बोले, पास के गाउं में संक वाले महराज थे वो मर गए, इसलिए मिने गंजी कर आई, गाउं के लोगों ने सोचा इतने बडे महराज थे तो आपन भी खडा लूए, अब पूर मालूम पढ़ लिए तद्स पेतालिस गाउं थे सब गंजी हो गवारे गाउं के खटे होके आगरा पहुंच गये और जैसे ही गाओं के गंजे शहर में गए तो वह गंजे गंजे घुम रहे थे कुछ लोगों ने पूछा तुमने गंजी क्यों कराई हमारे गाओं के पास गाओं के पास संख वाले महराज थे मर गए तो गंजी कराई मालूम पढ़ा आगरा के लोग भी साथ में शहर के में गंजे गंजे दिख रहा है उनने का गंजो को एस पी कलेक्टर ने गंजो को पकड़वाया गंजो को पकड़वा के पूचा क्यों तूने गंजी क्यों करें उसने का मेरे परिवार वालों को बुलाया उससे पूचा तूने गंजी क्यों करें उसने का मेरे गाउं के लोग कि एक था कि वस्तुमारी वी आलात एसी है एसी एक खड़ी हुई कि दूसरी खड़ी कि मालूम पड़ा थोड़ी देर बाद इती सिरी रेवा खंडे सत्त नरण का थासा मात थोड़ी देर बाद मालूम पड़ा हुआ क्या था चल रहा था तो पंके में क्या हुआ था थोड़ा थेज चल रहा था तो तेज चल रहा, तो उसका डंडा हिल रहा था, तो हाँ, मैं समझी गिर जाएगा, पड़ो सन्य का तू तो मेरी जान ले के माले के श्री शिवाय नमस्तु भ्यम हर हर महादेव